आज की वीडियो में मैं आपको 699 की फेक्टर ट्री बनाना सिखाऊंगा फेक्टर ट्री बनाने से पहले आपको पता होना जरूरी है कि प्राइम नंबर क्या होते हैं वह नंबर जो 1 से डिवाइड हो या फिर खुद अपने आप से डिवाइड हो क्या कहलाते हैं प्राइम नंबर्स कहलाते हैं एक्जांपल के लिए 2, 3, 5, 7 and so on ये कुछ आपके प्राइम नंबर्स होगे इसके बाद इसमें आपको टेबल्स आना जरूरी है फिर जिस तरह से ट्री की ब्रांचिस होती हैं उसी तरह मैंने 699 की तो ब्रांचिस बनाई लेफ्ट साइड में लेए आपको हमेशा प्राइम नंबर मिलेगा राइट साइड में अगर आपका प्राइम नंबर आ जाता है तो यहीं पे इसकी फैक्टर ट्री क्लोज हो जाएगी 3 x 233 699 हुआ और राइट साइड में 233 है जो कि इक प्रांफ नंबर है इसका मतला है कि आपको चेक्टर ट् यह गलत इसके लिए आपको left to right चलना होगा left to right चलते टाइम आपको सभी के सभी नंबर प्राइम नंबर ही मिलेंगे प्राइम नंबर को आपस में multiply कि जाता है मिल्टिप्लाइ करने के बाद इसका result हमेशा वही होगा जिसकी आपको factor 3 बना नहीं थी 3 into 233 699 को इसका मतलब है कि आपकी factor 3 एकदम सही है और अगर आपको 699 की factor 3 का यह वीडियो अच्छे से समझ में आया हो तो please मेरे चैनल को like and subscribe जरूर कीजिए